Hello dosto namskar, feel the Ayurveda me aapka swaagat hai. इस video में amritarishta ke bare me जानेंगे, इसके फायदे, नुकसान, सेवन विधि और इसके घटक द्रव्य के बारे में जानेंगे। तो आइए amritarishta के घटक द्रव्य के बारे में जान लेते हैं। इसमें गिलोय, दसमूल, गुड़, धाय का फूल, सफेद जीरा, पित्त पापड़ा, सप्तपर्ण की छाल, सोंठ, मिर्च, पीपल, नागरमोथा, नागकेसर, कुटकी, अतीस, इंद्रजौ आदि हैं। amritarishta की सेवन विधि बड़ों को चार से छह चम्मच और छोटे बच्चों को दो दो चम्मच सुबह शाम बराबर पानी मिलाकर देना चाहिए। amritarishta के सेवन करने से पुराना बुखार आने से आई हुई निर्बलता, एक दिन, दो दिन, तीन दिन के बाद में आने वाले बुखार, रस रक्तादि, प्लीहा और यकृत जन्य बुखार, पांडु कमला और बार बार छूटकर होने वाले ज्वर को दूर करता है। अधिक दिन तक ठंडा लगकर आने वाले बुखार में प्लीहा और यकृत की वृद्धि हो जाने से ज्वर का प्रकोप ज़्यादा हो जाता है और मंदाग्नि, भूख न लगना, शरीर में खून की कमी, कमजोरी ऐसे लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं। ऐसी अवस्था में amritarishta अमृत के समान कार्य करता है। इसके साथ में सुदर्शन चूर्ण का भी प्रयोग करना चाहिए। इससे रोगी बहुत ही शीघ्र निरोग हो जाता है। amritarishta में गिलोय की प्रधानता है, इसलिए इसके गुण भी इसमें अधिक पाए जाते हैं। मूत्राशय की कमजोरी के कारण बार बार पेशाब करने की शिकायत हो गई हो तो amritarishta उसे भी दूर करता है। सुजाक और उपदंश रोगों में भी यह शीतल और रक्त शोधक गुण युक्त होने के कारण दिया जाता है। पुराने बुखार के कारण मंदाग्नि हो जाती है, जिससे रक्त रक्तादि धातुएं ठीक और उचित मात्रा में नहीं बनती हैं, जिससे शरीर में खून की कमी हो जाने के कारण शरीर पीले रंग का हो जाता है। यकृत पीला में वृद्धि हो जाने से पित्त का स्राव अच्छी तरह से नहीं होता, इसलिए पेट में दर्द, अन्न नहीं पचना, पेट में आवाज होना, वायु का संचार नहीं हो पाना, पतले दस्त भी आने लग जाते हैं। ऐसी हालत में amritarishta के सेवन से बहुत ही शीघ्र लाभ होता है, क्योंकि इसका प्रभाव पहले आमाशय पर होता है। यह पाचन पित्त को उत्तेजित कर पाचन क्रिया को ठीक करता और भूख की वृद्धि करता है। साथ ही रेचक पित्त को भी जागृत कर रक्त कणों की वृद्धि करते हुए शरीर की कांति अच्छी बना देता है और यकृत पीला की वृद्धि को रोक कर उसे निरोग बना देता है। प्रसूत ज्वर में भी इसका प्रयोग किया जाता है। यद्यपि प्रसूत ज्वर में दशमूलारिष्ट का प्रयोग करने से अच्छा लाभ होता है, फिर भी पित्त प्रधान प्रसूत ज्वर में, जिसमें हाथ पांव में जलन हो, पेट में जलन, प्यास ज्यादा लगे, कभी कभी चक्कर आने लगे, बुखार की गर्मी बढ़ी हुई रहती हो, ठंडी चीजें खाने की ज्यादा इच्छा हो, ऐसी दशा में amritarishta के प्रयोग से अच्छा लाभ होता है, क्योंकि यह पित्त शामक और पौष्टिक भी है। amritarishta के साथ में सूतिका विनोद रस या प्रताप लंकेश्वर रस, इनमें से किसी एक का प्रयोग किया जाए तो यह विशेष गुणदायक हो जाता है। शीतल होने से रक्तादि धातुओं में किसी कारण से बढ़ी हुई उष्णता को शांत करता है और पुराने बुखार को जड़ से ही मिटा देता है। इस औषधि के सेवन से पहले अपने नज़दीकी चिकित्सक से सलाह जरूर लें। धन्यवाद।